हेलो गाइस, आज हम Django के मॉड्यूल में देखेंगे कि आप auto slug field को कैसे ऐड करेंगे। अब देखिए slug field क्या होता है, पहले ये क्लियर करते हैं। देखिए slug field का लॉजिक क्या होता है मैं आपको पहले बता दूं। slug field एक फील्ड होती है जो आपके जो टाइटल होता है, जैसे न्यूज का टाइटल, सर्विस का टाइटल, जो भी आप टाइटल देते हैं उसको slug में रिप्रेजेंट करना। अब slug क्या रिप्रेजेंट करता है, जैसे जो चीज अपने को यूआरएल पे भेजनी होती है, जैसे अभी मैं बात करूं तो मैंने न्यूज की आईडी को यूआरएल पे भेजा है, पर आईडी एक सर्च इंजन के अकॉर्डिंग सही प्रोसेस नहीं है। हमें क्या करना चाहिए, हमेशा slug को यूआरएल पे भेजना चाहिए। तो slug जनरेट कैसे होगा, तो slug को जनरेट करने के लिए हम auto slug field का क्या करेंगे, यूज करेंगे। देखिए auto slug field क्या करेगी, काम करेगी आपके टाइटल पे, जो आपका टाइटल होगा उसके अकॉर्डिंग auto slug field काम करेगा और उस प्रोसेस से आपका डेटा क्या होगा, गेट होके आएगा। इसमें कई सारी चीजें हैं, जो सारी चीजें मैं आपके सामने क्या करूंगा, क्लियर करूंगा। मगर पहले slug क्लियर होना चाहिए ना कि slug होता क्या है। slug जो वैल्यू यूआरएल पे जाती है, जैसे आपने कोई टाइटल दिया अबाउट अस, तो अबाउट अस का slug क्या बनना चाहिए, अबाउट डैश अस, क्योंकि यही यूआरएल पे जाएगा और उसी slug के थ्रू डेटा को क्या करूंगा, लेके आऊंगा। तो ये पूरा प्रोसेस मैं न्यूज में क्या करूंगा, यूज करके दिखाऊंगा कि आप न्यूज में slug को कैसे बनाएंगे, फिर बनाने के बाद जो डेटा है वो slug के थ्रू कैसे गेट करेंगे। ये सारे प्रोसेस को अभी हम क्या करेंगे, क्लियर करेंगे और पूरा का पूरा प्रैक्टिकली क्लियर करेंगे जिससे आप इसको इंप्लीमेंट कर पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए देखिए पहले मैं आपको बताता हूं। देखिए पहला लॉजिक ये है कि अपने को ये पैकेज इंस्टॉल करना पड़ेगा, pip install Django dash auto slug, ये पैकेज है, ये आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। इंस्टॉल कहाँ से होगा, आप विजुअल कोड स्टूडियो में जाइए, मैं यहाँ पे पावर सेल में जाता हूँ। अब देखिए मैं यहाँ से जाके क्या कर देता हूँ, इसको इंस्टॉल करता हूँ। जैसे जस्ट एग्जांपल के लिए मैंने ये लिखा pip install auto slug, तो ये ऑलरेडी इंस्टॉल है जो मेरे आ, मैंने कर रखा है, जो बता भी रहा है कि आपका जो आ, ये जो एक्सटेंशन है या जो ये जो पैकेज है ये ऑलरेडी क्या है, इंस्टॉल्ड है। तो पैकेज इंस्टॉल्ड आपको करना है, अगर आपके सिस्टम में नहीं है, होगा नहीं, क्योंकि अभी आप अगर प्रोजेक्ट को बना रहे होंगे तो आपको ये पैकेज इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो इंस्टॉल करने के बाद देखिए अब मैं आपको क्लियर करता हूं slug। देखिए slug एक तरह से देखिए ये जैसे एक वेबसाइट है jcrcap.com, ये एक नॉर्मल वेबसाइट है। मैं अबाउट अस पे क्या करता हूं, क्लिक करता हूं। क्लिक करते ही देखिए यूआरएल पे देखिए slug क्या बना, अबाउट डैश अस। तो ऐसे ही मैं चाहता हूं कि जो मेरी वेबसाइट है, अगर मैं बात करूं, मैं अपनी वेबसाइट को ओपन करता हूं, ये अपनी वेबसाइट है। देखिए मैं चाहता हूं, मैंने अगर इस न्यूज के टाइटल पे क्लिक किया तो अभी आईडी जाती है। मैं चाहता हूं यहाँ पे slug जाए और slug के थ्रू डेटा आए। slug क्या बनेगा, व्हाट इज जो ये लॉरम लिप्सम लिखा हुआ है, इसी को स्मॉल लेटर में करके बीच में डैश को लगा देना है और ये ऑटोमेटिक जनरेट होना चाहिए। यहाँ पे आप slug को लिखते नहीं है, slug ऑटोमेटिक क्या होता है, जनरेट होता है। अब हम पूरा प्रोसेस क्या करते हैं, इंप्लीमेंट करते हैं। देखिए आपको जाना है सबसे पहले मॉडल्स में। देखिए वैसे मैंने ये लाइन यहाँ पे लिख के रख रखी है, पर मैं अलग से बता देता हूँ। देखिए आपको एक फील्ड बनानी है, जो भी फील्ड बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। तो मैं चलिए एक फील्ड बना देता हूं न्यूज slug। जब हम सारी फील्ड का नाम यही रख रहे हैं तो हम इसका नाम न्यूज slug।
इक्वल टू। अब देखिए करना क्या है, आपको इस साइड पे जाना है। सबसे पहला काम करना है कि इसके पैकेज जो हमने इंस्टॉल किया है ये from auto slug import auto slug field, इसको यहाँ पे इंपोर्ट कर लेना है। मेरे देखिए ऑलरेडी इंपोर्ट है, मगर तब भी बता रहा हूं कि ये इंपोर्ट होना चाहिए। ये फ्रॉम Auto SlugField एक पैकेज है, इसके अंदर Auto SlugField अपने पास एक फंक्शन मिलने वाला है। अब इस फंक्शन को यूज करके क्या करना है, देखिए यहाँ पे लिखा है Auto SlugField के अंदर आप पॉपुलेट फ्रॉम लिखेंगे। अब पॉपुलेट फ्रॉम में यहाँ पे टाइटल है, तो टाइटल क्या है, आपकी फील्ड का नाम है। तो आपने जैसे यहाँ पे देखा कि टाइटल लिखा हुआ है, आपको क्या करना है, न्यूज टाइटल लिखना है। तो कैसे होगा देखिए पूरा प्रोसेस बताता हूं। आपको यहाँ पे जाना है और Auto SlugField को यहाँ पे यूज कर लेना है। अब देखिए इसके अंदर सबसे पहले बताना है कि अपने को पॉपुलेट, देखिए पॉपुलेट फ्रॉम का मतलब होता है कि slug अपने को बनाना किससे है, slug किसको यूज करूं मैं बताओ, जब मैं slug को बनाऊं तो मैं किसको यूज करूं, तो अपने को बताना है कि जब आप slug को यूज करें तो ये न्यूज टाइटल को यूज करें। कॉमा करके देखिए दूसरा एट्रीब्यूट यहाँ पे यूज करना है यूनिक, यहाँ पे देखिए लिख रखा है मैंने यूनिक। अब देखिए यूनिक ट्रू का मतलब क्या होता है, slug सेम नेम के दो बार नहीं बन सकते। मान लीजिए आपने slug बनाया हेलो डैश वर्ल्ड, तो ये slug बन गया। मान लीजिए आपने एक और टाइटल ऐड किया हेलो डैश वर्ल्ड, तो वो भी slug सेम बनाएगा, तो ये सेम slug नहीं बनाने देगा, ये मैं आपको क्लियर करता हूं। और कॉमा करके आपको बताना है कि नल ट्रू, नल ट्रू का मतलब ब्लैंक हो सकता है ये, और डिफॉल्ट में हम यहाँ पे क्या करेंगे, नन सेट कर देंगे। इतने एट्रीब्यूट आपको क्या करने हैं, यूज करने हैं, मैं आपको बता देता हूं इसके अंदर। देखिए ये चार हैं। अब देखिए चारों को समझिएगा आप, चारों का समझने का लॉजिक क्या है। पॉपुलेट फ्रॉम मतलब किसके थ्रू slug बनाना है, यूनिक है, नल ट्रू मतलब ब्लैंक हो सकता है, और डिफॉल्ट वैल्यू में नन रख दिया मतलब डिफॉल्ट वैल्यू नन लेके जाइए आप। तो ये हमने क्या किया, एक slug की फील्ड बनाई। ये ध्यान रखिएगा, पहले आपको यहाँ पे इंपोर्ट करना है, क्लियर बता रहा हूं, और फिर आप इस slug field को क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। अब अपना लॉजिक क्या है, यहाँ पे लिखना है पाइथन मैनेज डॉट पी वाई, यहाँ पे लिखिए पाइथन मैनेज डॉट पी वाई। जो भी आपका टेबल जब हम क्रिएट करते हैं तो उसका प्रोसेस होता है पाइथन मैनेज डॉट पी वाई, आपका मेक माइग्रेशन ये यूज करना है, जिससे फील्ड्स आपकी क्या हो जाएगी, माइग्रेट माइग्रेशन हो जाएगा उसका। देखिए मेक माइग्रेशन लिखना है आपको, मेक माइग्रेशन, माइग्रेशन होते ही आपकी फील्ड क्या हो जाएगी, जनरेट हो जाएगी। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है add field news slug to news, मतलब अब देखिए यहाँ पे आप नोटिस करिए, एक यहाँ पे माइग्रेशन के अंदर एक फाइल बनी है, देखिए न्यूज slug करके, और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ भी है कि आप ये slug field ऐड कर रहे हैं उसके अंदर। अब देखिए इसके बाद क्या होता है, आपको पता ही है कि आपको यहाँ पे Python manage dot P Y migrate करना है, जिससे ये फील्ड टेबल में जनरेट हो जाए और टेबल के अंदर क्रिएट हो जाए। तो मैं यहाँ पे माइग्रेट कर देता हूँ एक बार, जिससे ये फील्ड क्या हो जाएगी, बन जाएगी। देखिए माइग्रेट करते ही ये फील्ड यहाँ पे क्या हो चुकी है, बन चुकी है। अब बनने के बाद अपने को कैसे चेक होगा कि ये टेबल में बनी है कि नहीं बनी है, हम क्या करते हैं, डीबी ब्राउजर को ओपन करते हैं और डीबी ब्राउजर को ओपन करके यहाँ से ओपन डेटाबेस करते हैं, और ये अपना डेटाबेस है। अब जाते हैं ब्राउज टेबल में, ये अपनी न्यूज की टेबल है, यहाँ से ब्राउज करते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे न्यूज अंडरस्कोर slug करके फील्ड यहाँ पे जनरेट हो चुकी है। क्लियर करता हूं, न्यूज अंडरस्कोर slug करके फील्ड अपनी जनरेट हो चुकी है। अब देखिए, अब आप एडमिन को ओपन करिए। देखिए एडमिन हम ओपन करते हैं, ये अपना एडमिन है, और मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ पे जाता हूँ। देखिए अब देखिए जब आप यहाँ पे जाएंगे तो कोई slug की फील्ड नहीं आएगी, वो इसी टाइटल को क्या करेगा, इंटरनली slug में रिप्रेजेंट कर देगा, slug के अंदर कन्वर्ट कर देगा। जो भी आपने टाइटल लिखा है, वाई डू यूज इट लिखा हुआ है, वो इसको क्या करेगा, स्मॉल लेटर में कर देगा और बीच में हर जगह डैश लगा देगा। अब देखिए यूज करने का तरीका क्या है, देखिए मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, सेव करता हूँ। और सेव करने के बाद आप क्या करिए, फिर से डेटाबेस को ओपन करिए। चलिए देखिए मैं यहाँ पे जाता हूँ, ओपन डेटाबेस कर देता हूँ। यहाँ पे डेटाबेस को मैंने ओपन किया, ब्राउज पे जाता हूँ और यहाँ पे इसको चेक करता हूँ तो देखूंगा तो एक का slug तो बन गया। देखिए why do we use it करके डैश बीच में लगा वो आ गया और स्मॉल लेटर में हो गया। अब देखिए अब हम क्या करते हैं, दूसरे को भी ले लेते हैं। चलिए एक बार, क्योंकि दोनों को कर देते हैं जिससे अपने पास क्लियर है कि दोनों का slug हमने क्या कर दिया, जनरेट कर दिया। अब ब्राउज टेबल में जाते हैं और यहाँ पे देखिए ब्राउज कर देते हैं। करने के बाद अपने को पता चल जाता है दोनों का slug बन गया। तो slug एक फील्ड है जो ऑटोमेटिक बन रही है। ऑटोमेटिक बनने का मतलब है हमने कोई लिखा नहीं है, ये ऑटोमेटिक यहाँ पे बन रही है auto slug field का यूज करके। तो प्रोसेस क्या क्या था वो पहले क्लियर समझना था। प्रोसेस यही था कि सबसे पहले ये पैकेज इंस्टॉल करना है। पैकेज इंस्टॉल करने के बाद आपको एक फील्ड बनानी है अपने मॉडल के अंदर, जो भी आपका मॉडल है। तो हम देखते हैं न्यूज मॉडल के अंदर मैंने एक फील्ड बनाई, auto slug field को यहाँ पे क्या करना है, यूज करना है। फिर पॉपुलेट फ्रॉम यूनिक, नल और डिफॉल्ट, ये चार इसके अंदर एट्रीब्यूट्स यूज कर लेना है। अब इसको यूज कैसे करेंगे, देखिए मेन जो मेरा मुद्दा है मैं आपको बताता हूँ। मेन मेरा मुद्दा ये है कि मैं जो अभी यहाँ पे आईडी भेज रहा हूँ इसकी जगह मैं भेजूंगा slug. तो slug भेजने के लिए हम होम पेज पे चलते हैं। अब slug भेजने के लिए क्या होगा, अब अपन टेम्पलेट को ओपन करते हैं जिस पे अपन काम कर रहे हैं। तो ये अपना टेम्पलेट है इंडेक्स डॉट एच टी एम एल। यहाँ पे देखिए डॉट आई डी है, आप यहाँ पे फील्ड का नाम लिख दीजिए जो अभी आपने बनाया, न्यूज अंडरस्कोर slug. अब आपने देखिए ये फील्ड तो यहाँ पे भेज दी, मगर अपने को कई जगह चेंजेस करने पड़ेंगे। क्या चेंजेस करने पड़ेंगे मैं आपको बताता हूँ। क्योंकि हमने जो व्यूज के अंदर यूज किया था वो यूज किया था न्यूज आईडी, तो मैं यहाँ पे भी क्या करता हूँ, slug ले लेता हूँ, यहाँ भी slug ले लेता हूँ एक बार, और यूआरएल जो बनाया था मैंने यूआरएल डॉट पी वाई, यहाँ पे भी slug ले लेता हूँ। और साथ में जो आपने व्यूज के अंदर यहाँ पे लिखा है news dot object dot get, यहाँ पे आपको लिखना है न्यूज अंडरस्कोर slug के थ्रू अपने को गेट करना है। देखिए तो मैं यहाँ पे न्यूज अंडरस्कोर slug क्या कर देता हूँ, लिख देता हूँ। अब अपने सारे प्रोसेस कंप्लीट हो गए। मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, कोई भी एरर नहीं आ रही है। अब मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, क्लिक करता हूँ। क्लिक करते ही देखिए यूआरएल पे अपना slug गया है। अब आपका यूआरएल एक वेल फॉर्मेट वे में दिख रहा है ना। देखिए यहाँ पे अपने को आईडी भेजनी नहीं थी, अपने को slug ही भेजना था। अब कभी भी कोई ई कॉमर्स साइट आप देखते हैं, कोई प्रोडक्ट की आईडी थोड़ी जाती है यूआरएल पे, प्रोडक्ट का slug जाता है। तो slug जाता किस प्रोसेस से है, तो slug पहले एडमिन में जनरेट होना चाहिए। तो एडमिन में जनरेट करने के लिए हमने auto slug field का यूज किया, और फिर वेबसाइट में दिखाने के लिए जहां पे हमने क्वेरी लगाई थी, देखिए न्यूज डॉट ऑब्जेक्ट डॉट गेट, वहां पे मैंने slug field को क्या कर लिया, यूज कर लिया। तो अभी के पार्ट में आपको क्लियर हो गया होगा कि auto slug field को हम कैसे यूज करते हैं और कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। Thank you so much guys.